Pakistan International Airlines का एक यात्री विमान शुक्रवार को जिन्ना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के पास दुर्घटनाग्रस्त हो गया। विमान लाहौर से karachi जा रहा था। लैंडिंग से पहले विमान रिहायशी इलाके मॉडल टाउन में जा गिरा। हादसे में अट्ठानवे लोगों की मौत की पुष्टि हो चुकी है। दुर्घटना से पहले पायलट और एयर ट्रैफिक कंट्रोल के बीच हुई बातचीत सामने आई है। जी हां, जिससे पता चलता है कि पायलट विमान में खराबी की बात करते हुए सहायता मांग रहा था, लेकिन अचानक विमान लैंड करने के बजाय रिहायशी इलाके में जा गिरा। पाकिस्तान के प्रमुख मीडिया संस्थान डॉन के मुताबिक पायलट ने एयर ट्रैफिक कंट्रोल से विमान में खराबी की बात कही थी, जिसके जवाब में एयर ट्रैफिक कंट्रोल की तरफ से पायलट को विमान घुमाकर लैंड करने को कहा गया था। विमान को लैंड कराने के लिए दोनों रनवे उपलब्ध थे, लेकिन अचानक पायलट मेडे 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 कहने लगा और विमान मॉडल टाउन में जाकर क्रैश हो गया। कहा जा रहा है कि पायलट विमान को लैंड कराने में महज कुछ सेकंड दूर था, मगर प्रयास में सफल नहीं हो सका। एयर ट्रैफिक कंट्रोल भी ये समझ नहीं पा रहा है कि जब सब कुछ ठीक जा रहा था तो अचानक पायलट मेडे क्यों चिल्लाने लगा। गौरतलब है कि मुश्किल में मदद मांगने के लिए मेडे शब्द इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, आपकी इस बारे में क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग न्यूज के लिए।